नमस्कार दोस्तों, आज हम एक और बड़े कंफ्यूजन को दूर करने वाले हैं। पेगासस और पोलो, इनमें से कौन सा Insecticide ले, यह ज़्यादा कंफ्यूजन करता है और यह ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं करता ले जब एक ही कंपनी का एक ही टेक्निकल, एक ही फॉर्मूलेशन, एक ही मात्रा में होने पर किसान भी सोचते हैं कि आखिर ऐसा कंपनी वाले क्यों करते हैं और हम कौन सा ले भाई। तो इस राज को राज न रखते हुए इसका कारण आपको आज की खास बात देखने पर पता चल ही जाएगा। तो ज़्यादा देर न लगाते हुए हम इस वीडियो में पेगासस और पोलो का कंटेंट क्या है, पेगासस और पोलो की कीमत क्या है, पेगासस और पोलो की मोड ऑफ एक्शन क्या है, पेगासस और पोलो की रेसिडुअल एक्टिविटी कितनी है, पेगासस और पोलो कौन से कीटकों पर काम करता है और कौन सी फसलों में इस्तेमाल किया जाता है, इन सभी सवालों के जवाब के साथ होगी आज की खास बात। तो मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हो AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। सिजेंटा कंपनी का पेगासस आता है और सिजेंटा कंपनी का ही आता है पोलो, और इन दोनों में डाइफेंथियोरॉन 50% डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में आता है। डाइफेंथियोरॉन मार्केट में अलग-अलग नाम से भी आता है, जैसे कि धनुका कंपनी का पेजर के नाम से, प्रकृति क्रॉप केयर कंपनी का आगन के नाम से, गुजरात पेस्टिसाइड का सोलो के नाम से, नेशनल पेस्टिसाइड का पोलरॉन के नाम से, एचपीएम कंपनी का ईगल के नाम से आता है। यह सब पाउडर फॉर्मुलेशन है जिसकी पैकिंग भी बहुत बढ़िया आती है, लेकिन पेगासस के पैकिंग में 25-25 ग्राम के छोटे-छोटे पैकेट आते हैं और पोलो में यह पैकेट नहीं होते। अब पेगासस और पोलो की मोड ऑफ एक्शन क्या है यह पहले जान लेते हैं। डाइफेंथियोरॉन एक कॉन्टैक्ट Insecticide है जो इंसेक्ट को मारता है, जिसमें वेपर एक्शन और स्टमक एक्शन भी है। वेपर एक्शन से गैस तैयार होकर यह सिस्टेमिक से भी बढ़िया फसल को प्रोटेक्ट कर लेता है, लेकिन इस वेपर एक्शन का फ़ायदा हम हवा न हो तभी उठा सकते हैं। और स्टमक एक्शन तो आपको पता ही है कि यह कीटकों के पेट में जाकर कीटकों को मार देता होगा। डाइफेंथियोरॉन अकरीसाइड भी है, मतलब यह रेड माइट को भी अच्छे से कंट्रोल करता है। और एक बात, डाइफेंथियोरॉन में ट्रांसलेमिनार एक्शन भी है, जिसे यह पत्तियों के निचले हिस्से में छुपे हुए कीटकों को भी आसानी से मार देता है। और हाँ, इसकी एक और खूबी है, या ये है कि इसमें ओविसाइडल एक्शन भी है, इससे कीटकों के अंडे फूट जाते हैं। अब मोड ऑफ एक्शन के बाद जानते हैं पेगासस और पोलो की रेसिडुअल एक्टिविटी कितनी है। पेगासस और पोलो 15 दिनों तक काम कर सकते हैं, मतलब कि इनकी रेसिडुअल एक्टिविटी 15 दिनों की है। पेगासस और पोलो ज़्यादातर सभी फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उनमें से अंगूर, अनार, पपीता, प्याज, लहसुन, मिर्च, टमाटर, बैंगन, आम जैसी फसलों में ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। अब जानते हैं पेगासस और पोलो किन कीटकों पर काम करते हैं, जिनमें white fly, aphids, red mites, leaf hoppers, diamond back moth पर काम करता है। अब खास बात से पहले कुछ आप लोगों के लिए, जैसे आपने अपना एरिया बताकर मुझे अंदाज़ा दिया, जिसे मुझे आप सभी के एरिया का क्लाइमेट समझ में अब आ गया है। comment में आपको सिर्फ अब comment में आपको सिर्फ अपने अपने फसलों के नाम डालने हैं, जिससे मुझे यह भी समझ में समझने में आसानी होगी कि आपके यहाँ कौन से कीट एवं रोगों को टारगेट करना चाहिए। और comment कर ही रहे हो तो लाइक के लिए कंजूसी ना करें और सब्सक्राइब भी कर दिया करो। अब जानते हैं आज की खास बात, पेगासस और पोलो में कुछ भी फर्क नहीं है। पैकिंग को छोड़कर कंपनी का ऐसा करने का कारण सिर्फ छोटे किसान की समस्या दूर करना था। कौन सी समस्या? जो किसान 15 या 20 लीटर के पंप से स्प्रेइंग करते हैं, उन्हें बार-बार दवाई माप कर डालनी पड़ती थी। तो इस समस्या का समाधान कंपनी ने एक पंप के लिए एक पैकेट निकाल कर किया है, जिससे किसान की एक मुश्किल कम होकर दूसरी बढ़ गई है। भाई यह छोटे-छोटे पैकेट करने का खर्च तो किसान से ही निकलेगा ना, और छोटे किसान को सौ रुपये की कितनी अहमियत है ये तो आप जानते ही हो। बाकी बाकी रिजल्ट में दोनों समान कार्य करते हैं। तो अब हम पेगासस और पोलो का डोज और कीमत जानते हैं। 200 लीटर पानी के लिए 300 ग्राम 20 लीटर पानी के लिए 30 ग्राम और 15 लीटर पानी के लिए 25 ग्राम पेगासस और पोलो का इस्तेमाल करें। पेगासस 250 ग्राम की कीमत नौ सौ रुपये और पोलो की 250 ग्राम की कीमत आठ सौ रुपये। कीमतें कम ज़्यादा होती रहती है। जय जवान, जय किसान।